नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 24 फर्स्ट एक्सप्रेस और आपके साथ मैं हूँ ममता सिंह। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की कुछ खास बड़ी खबरों से।
राजस्थान के नागौर जिले में चुनावी रैली को पीएम मोदी ने किया संबोधित, कहा कि कांग्रेस ने 60 सालों तक देश को ठगने का काम किया। बोले पीएम मोदी ने कहा कि ग्राम पंचायत से लेकर लोकसभा तक 60 सालों तक किया शासन, नतीजा यह रहा कि किसी वर्ग का नहीं रखा ख्याल। पीएम मोदी ने कहा कि ये भाजपा सरकार है जो सभी वर्गों का पूरा ख्याल रखा है और गरीब सामान्य परिवार को भी दिया 10 प्रतिशत आरक्षण का लाभ। पीएम मोदी ने कहा कि संविधान में बाबा साहेब ने लोगों के लिए आरक्षण की व्यवस्था की थी, लेकिन कांग्रेस ने अभियान चलाकर उनकी राजनीति को खत्म करने का प्रयास किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भाजपा सरकार है जिसने राजस्थान में चार समुदाय को आरक्षण की सुविधा दी है, यहाँ तक कि सामान्य परिवारों को भी 10 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की है। पीएम मोदी ने कहा कि कांग्रेस का भी देश हित, देशवासियों का हित नहीं चाहिए और ये भाजपा सरकार है, मेरा यही मूल मंत्र है, सबका साथ हो सबका विश्वास हो। देखिए चंद्रकांत पांडे की रिपोर्ट।
मेरे परिवारजनों, कांग्रेस ने गरीब, दलित, ओबीसी, आदिवासी इन परिवारों को हमेशा वंचित रखा है। आजादी के बाद छह दशक तक कांग्रेस ने पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक सरकारें चलाई है। बाबा साहब आम्बेडकर ने संविधान में एससी एसटी के लिए आरक्षण की व्यवस्था की थी। कांग्रेस ने बाबा साहब की राजनीति को ही खत्म करने के लिए अभियान चलाया। कांग्रेस को 50 साल तक ओबीसी समाज के लिए आरक्षण की याद नहीं आई। ये भाजपा सरकार है जिसने राजस्थान में जाट समुदाय को आरक्षण की सुविधा दी। ये भाजपा सरकार है जिसने ओबीसी कमीशन को संविधान दर्जा दिया। ये भाजपा सरकार है जिसने मेडिकल कॉलेज में ऑल इंडिया कोटा में ओबीसी युवाओं के लिए आरक्षण सुनिश्चित किए। ये भाजपा सरकार है जिसने सामान्य वर्ग के गरीब परिवारों के लिए भी 10 प्रतिशत आरक्षण की व्यवस्था की। और यही भाजपा का सबका साथ सबका विकास का मंत्र है।
वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद फिर से हाजिर होंगे ऐसी कुछ खास बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।